नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस वीडियो में हम दिस्कस करेंगे की MTNL किड्सिरप का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है, MTNL किड्सिरप को कैसे लेना चाहिए, और MTNL किड्सिरप की वज़र से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं, और यहाँ भी डिस्कस करेंगे की MTNL किड्सिरप को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, MTNL किड्सिरप के अंदर दो दवाओं का कॉंबिनेशन होता है, MTNL किड्सिरप के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन लिवोसेट्रिजीन और मॉन्टेलुकास्ट होता है, लि लक्षणों जैसे सांस फूलना, सांस लेने में दिक्कत होना और सांस लेते समय सीटी जैसी आवाज आना आदी लक्षणों को नियंतरन करने वर रोकने में मदद करती है, MTNL किड्सिरप का उप्योग बच्चों में अस्थमा होने पर सर्दी जुखाम नजला और एलर्जी के लक्षणों को ठीक करने के लिए MTNL किड्सिरप का उप्योग किया जाता है, सर्दी जुखाम एलर्जी या नजला के लक्षण जैसे नाक से पानी बहना, नाक का बंध होना, आंखों से पानी आना, आक, नाक या गले में खुजली होना, छीन आना और शरीर पर कहीं खु होने पर त्वचा पर एलर्जी होने पर और त्वचा पर रैशेस होने पर भी MTNL किड्सिरप को लेने की सला दे सकता है, मधुमख़्ी या किसी अन्यकम जहरीले जानवर के काटने की वज़ह से कुई त्वचा पर रैशेस, सूजन और खुजली को ठीक करने के लिए भी ड एफेक्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ पसेंट बच्चों में MTNL किड्सिरप की वज़ह से कुछ सामान्य साइड एफेक्स हो सकते हैं, जैसे मुँमें सूखापन होना, सिरदर्ध होना, शरीर में ठकान वसुस्ती होना, नीन अधिक आना, नाक से खून आना, गले में खरा प्राश होना, दस्त होना, कब्स होना और उल्टी आने का मन होना आधि साइड एफेक्स MTNL किड्सिरप की वज़ह से हो सकते हैं, अब हम डिसकस करेंगे की MTNL किड्सिरप को कैसे लेना रेक्मेंडेर होता है, MTNL किड्सिरप को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है, और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है, आमतार पर दो साल से लेकर छे साल तक के बच्चों को, डॉक्तर टू पॉइफ मिलीलीटर MTNL किड्सिरप को दिन में एक ही बार और शाम के समय लेने की सलाह देते हैं, और छे साल से लेकर ग्यारा साल तक के बच्चों को, MTNL Kid Sirup को दिन में एक ही बार और शाम के समय लेने की सलाह देते हैं। MTNL Kid Sirup की दोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको MTNL Kid Sirup को आपके डॉक्तर द्वारा बताई गई दोज में ही लेना चाहिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे कि MTNL Kid Sirup को लेते समय क्या-क्या सामधानिया रखनी चाहिए। दो साल से कम उम्र के बच्चों को MTNL Kid Sirup को देना रेक्मेंडेड नहीं होता है। इसलिए 2 साल से कम उम्र के बच्चों को MTNL Kids सिरफ को डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं देना चाहिए। वैसे ज्यादातर बच्चों में MTNL Kids सिरफ को लेने के बाद ज्यादा नींद नहीं आती है। लेकिन कुछ बच्चों को MTNL Kids सिरप को लेने के बाद नीन अधिक आ सकती है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और अगर आपका MTNL Kids सिरप से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।